जम्मू कश्मीर में आतंकी फिरेक पुलवामा जैसे हमले की प्लानिंग कर रहे थे जिसे पुलिस और सुरक्षा भलो के जवानों ने नाकाम कर दिया सेना ने पुलवामा के आयन गुंड इलाके से आईएडी से लेस सेंट्रो कार परामत की जिसे बाद में बम निश्क्रिय दस्ते ने सुरक्षित तरीके से नश्ट किया कार में लगाई गई आईएडी का वजन 45 किलो के आसपास था ये आईएडी से लेस कार आतंकी संगठन हिजबूल मुजाइदीन और जैशे मुहमत के सदस्तों ने तयार की थी आईजी पी विजे कुमार ने घटना की जानकारी देते वे बताया कि दक्षिन कश्मीर के जिला पुलवामा में सुरक्षा बलो को निशान बनाने के लिए ही हिजबूल मुजाइदीन और जैशे मुहमत ने मिल करिये आईएडी से लेस वहान तयार किया था इस वहान में लगी आईडी का वजन कम से कम 40-45 किलो के करीब था सुरक्षा बलो की चौकसी और समय पर उठाए गए कद्मों ने बड़ी तरास्दी को टाल दिया है उन्होंने ये भी बताया कि सुरक्षा एजेंसियों, पुलिस, सेना और सियार पीएफ को पिछले कई दिनों से संभावित फिदाईन हमले के बारे में इंपुट मिल रहे थे उन्होंने बताया कि गत बुद्भार को हमें ये पक्की जानकारी मिली की आतंकी हमले के लिए तैयार वाहन को ठिकाने से बाहर निकाल रहे हैं सुचना के आधार पर जिला पुल्वामा के विभिन इलाकों में विशेश नाके स्थापित कर दिये गए आत्मगाती हमलावर जिस कार में बैठे थे उसे दो नाकों पर रोका गया चितावनी के तौट पर गोली बारी भी की गई परन्तु वो वहां से फरार हो गए हाला कि सुरक्षावल उनके पीछे थे पुलवामा के आयानगुण के राजपोरा इलाके में कल देर रात आतंकी वहां छोड़ वहां से फरार हो गए कर बारीड़ लिए ने से बनें ठाल होग्राई थे या अच्छा रख्षावल ओऊठाव कतल इसा जो सिर्ट ने के अच्छ संवक्तर सेंथाइए साथ